हेलो एवरीवन, मैं Archana मेरे चैनल पे आपका एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। आज हम बात करेंगे baby sun rose पे। baby sun rose एक छोटा सा flowering plant है, वो बहुत ही खूबसूरती से फ्लावरिंग करता है। इसे समर की ब्यूटी भी कह सकते हैं आप, क्योंकि समर में बहुत ही खूबसूरती से ये फ्लावरिंग करता है। समर में फ्लावरिंग की कमी होती है, बट ये प्लांट समर में ही बहुत अच्छे तरीके से फ्लावरिंग करता है। वैसे तो ये साल भर रहता है, बट समर में बहुत अच्छे तरीके से फ्लावरिंग करता है। इसमें हम कौन से प्लांटर में हम इसको लगा सकते हैं, छोटे प्लांटर होना या बड़े प्लांटर होना, इसमें किस तरीके का फर्टिलाइज़र हमें देना चाहिए और इसकी सॉइल मिक्स किस तरीके की होनी चाहिए, आज हम सब इस टॉपिक पे बात करेंगे। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल आइकन दबाना ना भूलिए, जिससे कि मैं जब भी वीडियोस डालूँ तो वो आपके आपको नोटिफिकेशन उसका जल्दी से मिल जाए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं करते हैं। baby sun rose एक बहुत ही खूबसूरत सा flowering plant है। ये एक हैंगिंग प्लांटर भी है और इसको हमें किस तरीके से लगाना है और किस तरीके से फ्लावरिंग करता है, आज इसकी फुल डिटेल मैं आपको आपके साथ इसमें इस वीडियो में शेयर करूंगी। तो चलिए आज उसके सबसे पहले हम इसकी सॉइल की बात करते हैं। सॉइल इसकी वेल ड्रेन होनी चाहिए क्योंकि एक सर्कुलेंट वेराइटी का प्लांट होता है। इसकी जो लीव्स होती है इसमें भी वाटरिंग वो अपनी स्टोर करके रखता है। प्लांट के लिए हमें बिल्कुल इसकी वेल ड्रेन सॉइल बनानी है। इसमें सैंड का यूज़ हमें ज़्यादा करना है, कंपोस्ट का यूज़ कर सकते हैं, सॉइल हमें कम ही रखना है क्योंकि इसकी सॉइल जितनी ज़्यादा रहती है वो मॉइस्चर ज़्यादा बना के रखता है। हमें सिर्फ इसकी वेल ड्रेन सॉइल बनाना है और बहुत अच्छे तरीके से ये प्लांट साल भर चल जाता है। ये बहुत ही इजी तरीके से ग्रो हो जाता है और साल भर ये परमानेंटली प्लांट होता है हालांकि ये, और साल भर इसी तरीके से फ्लावरिंग करता है। इसके हर स्टेम में देखिए छोटे छोटे से ये पिंक कलर के फ्लावर होते हैं। मेरी हर टहनियों में देखिए आप छोटे छोटे कितने सारे फ्लावरिंग हो रहे हैं। हर इस ब्रांच में उसमें फ्लावर हो रहा है और बहुत अच्छे तरीके से ये फ्लावरिंग कर रहे हैं। तो ये बहुत ही खूबसूरत दिखने वाला एक बहुत ही प्यारा सा एक सर्कुलेंट प्लांट भी कह सकते हैं हम इसे। और ये बहुत ही आसानी से देखिए कितने अच्छे तरीके से इसकी स्टीम लटक रही है और ये एक हैंगिंग प्लांटर भी बहुत अच्छे तरीके से बन जाता है। तो हम इसको, इस प्लांट को हैंगिंग बास्केट में भी बहुत आसानी से लगा सकते हैं। तो इस प्लांट की इसमें baby sun rose की कटिंग लगाई थी और कितने अच्छे तरीके से ये ग्रो कर रहा है। इसकी जो स्टीम देखिए आप कितने अच्छे तरीके से लटक रही है। तो आप इसको हैंगिंग बास्केट में भी आसानी से लगा सकते हैं और ये बहुत अच्छे तरीके से ये फ्लावरिंग करता रहता है।
अब बात करते हैं हम इसके पॉट की। इसमें बहुत ज़्यादा बड़े प्लांटर की भी ज़रूरत नहीं होती है, छोटे से पॉट में भी ये बहुत ही आसानी से लग जाता है। ये देखिए मेरा एक छोटा सा पॉट है, इसमें भी कितने अच्छे तरीके से इसकी जो ब्रांचेस है वो ग्रो कर रही है और हर ब्रांचेस में देखिए कितने खूबसूरती से फ्लावरिंग कर रहा है। हर इस ब्रांच में इसमें फ्लावर हो रहे हैं। ये देखिए मैंने एक हैंगिंग प्लांटर भी बनाया था, इसमें भी मैंने एक बेबी, इसमें baby sun rose की जो है मैंने कुछ कटिंग्स लगाई थी और ये बहुत ही अच्छे तरीके से ग्रो कर रही है। ये मेरा एक शॉर्ट वीडियो था, ये शॉर्ट वीडियो का मेरा सबसे पॉपुलर वीडियो है जो अभी भी उसके व्यू कंटिन्यू है। तो इस वीडियो में मुझे एक कमेंट्स आया था कि मैम आप दो लीटर की बॉटल में इस प्लांट को लगाते तो ज़्यादा अच्छा ग्रो करता। तो मैं उन्हें, अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं जिसने मुझे ये कमेंट्स किया था, तो मैं आपको बता दूँ कि मेरे देखिए एक बॉटल, एक लीटर की जो बॉटल है मैंने उसमें भी ये कटिंग लगाई थी और ये देखिए कितने अच्छे तरीके से इसकी ब्रांचेस निकल आई है और बहुत अच्छे तरीके से ये अभी तक बहुत फ्लावरिंग कर रहा है। तो हम इसका छोटे से छोटे प्लांटर में भी हम इसको आसानी से लगा सकते हैं। बात करते हैं हम इसको प्लांट को किस तरीके से लगा सकते हैं। ये नर्सरी में भी बहुत ही आसानी से ये प्लांट मिल जाता है, बहुत कम रेट में भी मिल जाता है। बट मैंने तो इसे कटिंग से ही ग्रो किया था और एक ही कटिंग से मैंने बहुत सारे प्लांटर बना के अपने रेडी कर लिए हैं। देखिए कुछ मैंने ही पहले मैंने ये देखिए एक और कटिंग लगाई थी, इसके देखिए कितने अच्छे तरीके से मैं अभी इसको निकाल के बताती हूँ। इसमें कितने अच्छे तरीके से इसकी रूट जो है डेवलप हो चुकी है। ये देखिए कितनी सारी उसमें रूट्स बन के रेडी हो चुकी है। बहुत ही आसानी से easy to grow plant है और बहुत ही आसानी से ये कटिंग से ग्रो हो जाती है। और ये जितनी हम उसकी कटिंग करते हैं उसकी उतनी सारी ब्रांचेस बन के रेडी हो जाती है। ये देखिए मेरे कितने सारे प्लांटर बन के रेडी हो चुके हैं और हर स्टेम में जितना हम उसकी पिंचिंग करते जाएंगे वो उतना ज़्यादा बूसी होते जाता है प्लांट और हर ब्रांचेस में ये फ्लावरिंग करता रहता है। तो ये बहुत ही आसानी से कटिंग से ग्रो हो जाता है। हम एक प्लांट से बहुत सारे प्लांटर बना के रेडी कर सकते हैं। इस प्लांट की भी हम जितनी ज़्यादा कटिंग करते जाएंगे उतने ही ज़्यादा हर ब्रांचेस पे बहुत अच्छे तरीके से हैवी क्वांटिटी में ये फ्लावरिंग होती रहती है। इसकी जो लीव्स है वो देखिए आपकी कितनी सुंदर दिख रही है और हर ब्रांचेस पे इतने सुंदर सुंदर फ्लावर हो रहे हैं। तो ये समर में बहुत ही अच्छे तरीके से फ्लावरिंग करता है और जितना हम उतने प्लांटर प्लांट जो बना के इसके रेडी कर सकते हैं। और ये बहुत ही खूबसूरती से इसी तरीके से फ्लावरिंग करता है। ये एक परमानेंटली प्लांट है, आप अपने गार्डन में लाएंगे तो ये हमेशा इसी तरीके से फ्लावरिंग करता रहेगा।
अब बात करते हैं हम इसमें क्या फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। ये बहुत ही इजी टू मेंटेनेंस प्लांट होता है, इसमें ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ये प्लांट रिक्वायरमेंट नहीं माँगता है, बट हम इसमें कोई भी लिक्विड फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। मैं इसको हर पंद्रह बीस दिन में एक लिक्विड फर्टिलाइज़र देती हूँ, उसके कारण ये बहुत ही आसानी से ये फ्लावरिंग करता है। मैंने देखिए ओनियन स्पिल्स का जो फर्टिलाइज़र होता है वो उसमें हम डाल सकते हैं, और कोई भी फर्टिलाइज़र हो जो अपने वर्मी कंपोस्ट हो या कुछ भी हो, हम इसमें बहुत डाल सकते हैं। वैसे तो ये ज़्यादा फर्टिलाइज़र की रिक्वायरमेंट नहीं करता है, बट हम अगर उसमें थोड़ा सा फर्टिलाइज़र लिक्विड बना के हम अपने प्लांट में डाल देते हैं तो बहुत ही अच्छे तरीके से ये फ्लावरिंग करता है। बस यही छोटी सी जो बातें हैं आप उन पे ध्यान रखेंगे। जैसे सॉइल उसकी वेल ड्रेन होनी चाहिए। आप पंद्रह बीस दिन में एक फर्टिलाइज़र, लिक्विड फर्टिलाइज़र आप इस प्लांट को दीजिए और जितनी ज़्यादा हो सके आप इसकी पिंचिंग करते रहिए और उस कटिंग से न्यू न्यू प्लांट ग्रो करते रहिए। तो ये प्लांट आपके घर से कभी नहीं ख़त्म होगा और बहुत सारे प्लांट बन के आपके रेडी हो जाएँगे। और हम जितना ज़्यादा इसको सनलाइट में रखेंगे ये उतना ज़्यादा हैवी क्वांटिटी में फ्लावरिंग करता है ये प्लांट। अगर आप इसको सेमी शेड एरिया में रख देंगे तो प्लांट तो ग्रो करेगा, बट इसकी जो फ्लावरिंग है वो बहुत कम कर, फ्लावरिंग नहीं हो पाती है। तो इसका आप ध्यान रखिए कि आपको इसमें दो तीन घंटे की, चार घंटे की फुल सनलाइट में आप इस प्लांट को रखिए तो ये बहुत अच्छे तरीके से फ्लावरिंग करता रहेगा। प्लांट में हमको वाटरिंग भी ज़्यादा नहीं करना है, क्योंकि वाटरिंग से भी इसकी जो लीव्स है वो ख़राब होती है। इस बात का हमें ध्यान रखना है और बहुत अच्छे तरीके से ये फ्लावरिंग करता रहता है ये प्लांट। तो बस यही कुछ यही कुछ बातों का आप ध्यान रख के आपके घर में भी बहुत अच्छे तरीके से इस प्लांट को ग्रो कर सकते हैं। तो आज का वीडियो हम यहीं एंड करते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और शेयर करना ना भूलिए। और मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि और भी ऐसे ही जो वीडियो मैं आपके लिए लाऊं वो आप तक पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए थैंक यू वेरी मच.